Samajwadi party के प्रदेश अध्यक्ष Naresh Uttam Patel जी हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए। सर, कल से मानसून सत्र की शुरुआत हो रही है, विधान परिषद में आप लोग काफ़ी हमलावर रहते हैं, क्या प्रमुख मुद्दे रहेंगे इस बार विधान परिषद में आप लोगों की तरफ?
सरकार सदन का कार्यकाल बहुत कम कर दिया। नब्बे दिन एक साल में सदन चलता था, लेकिन जब से भारतीय जनता पार्टी हुकूमत में UTTAR PRADEsh में आई है, पाँच साल में नब्बे दिन पूरे कर रहे हैं। अभी जो दो हज़ार बाईस का बजट था, बजट सत्र बहुत कम दिनों चला। जन समस्याओं की बात को सभी विधायक उठाना चाहते हैं अपनी बात को, लेकिन सदन का कार कार्यकाल ही बहुत कम कर दिया गया। अभी जो अनाउंस हुआ सात तारीख से ग्यारह तारीख तक, मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी ये चार दिन भी सदन चलाएगी। पूरा प्रदेश इस समय सबसे ज़्यादा परेशान है महंगाई से, बेरोजगारी से, भ्रष्टाचार से, कानून व्यवस्था से, आवारा पशुओं से। कानून व्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त है। इन सब बातों पर सभी विधायक अपनी बात रखना चाहते हैं। उनके क्षेत्रों में जिस तरीके की घटनाएं हो रही हैं, उन घटनाओं को सरकार के सामने जब रखते हैं, सरकार से लिखा पढ़ी करते हैं, लेकिन वो सुनी नहीं जाती है, चाहे वो सत्ता पक्ष के लोग हों या विपक्ष के लोग हों। और ये सदन इसीलिए होता है कि सदनों को सदन में अपनी बात रखें और सदन कम चले, सदन का समय ही कम कर दे सरकार, तो ये निश्चित रूप से जन समस्याओं से सरकार का कोई भी वास्ता नहीं रह गया है। सिर्फ कोरम पूरा करना है कि हम सरकार चला रहे हैं।
सरकार के लोग तो कह रहे हैं आप लोगों के पास मुद्दे ही नहीं हैं, सिर्फ हंगामा खड़ा करना जानते हैं आप लोग।
हंगामा विपक्ष में जन समस्याओं पर अपनी बात को बुलंदी से कहना ही हमारा अधिकार है, हमारा कर्तव्य है कि हम जन समस्याओं को सरकार जो गूंगी बहरी सरकार है उसको हम हंगामेदार आवाज से समझावें कि आप सुनिए, हत्या, डकैती, लूट, छिनैती, महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की घटनाएं बढ़ रही हैं, किसानों की फसलें आवारा पशु खाए जा रहे हैं, पूरा प्रदेश भ्रष्टाचार से पूरी तरीके से परेशान है, महंगाई से परेशान है, किसान को उसकी फसल का मूल्य नहीं मिल रहा। हर बार सदन आता है, सदन के सामने हम विपक्ष के लोग सरकार से सवाल पूछते हैं, लेकिन उन सरकार सरकार उन सवालों पर जवाब नहीं देती है और फटाफट अपना कोरम पूरा करके जो उनके सरकारी विधेयक होते हैं पास करके चल देते हैं और सदन पे चर्चा नहीं कराते।
सर, आपके एक साथी ओम प्रकाश Rajbhar इस बार आप लोगों के साथ नहीं हैं, सदन में पिछली बार आपके साथ थे, तो अपने आप को साथी अलग होने की वजह से कहीं कमज़ोर तो महसूस नहीं करेंगे आप लोग?
हमारे जो साथी हैं वो सब हैं, जो विपक्ष में जीत कर आए थे, जो विपक्ष की भूमिका को अदा कर रहे हैं, वही हमारे साथी हैं। सत्ता में जाने से वो अपनी बात नहीं कह पाते, जनता की बात नहीं कह पाएंगे, अपने भले कले, भले करा ले, लेकिन Samajwadi party के जो साथी हैं विपक्ष के, वो सब चट्टान के तरीके से मजबूत हैं।
बातचीत के लिए शुक्रिया। नरेश उत्तम पटेल जी को सुना, उन्होंने कहा हमारे जो साथी हैं वो चट्टान की तरह से मजबूत हैं और आज भी हमारे साथ खड़े हुए हैं। कैमरामैन अमरीश के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।